तो देखिए, आज मैं आपके लिए दाल बाफला की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये इंदौर की फेमस रेसिपी है और राजस्थान में भी इसे पसंद किया जाता है। आप इसे दाल के साथ या चोखी के साथ या फिर आलू की सब्जी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। और बहुत ही सॉफ्ट Bafle होते हैं, मुंह में जाते ही घुलने वाले होते हैं। और बाफलों की रेसिपी मैं पहले भी आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन इस बार मैं आपके लिए टिक और ट्रिप के साथ लेकर आई हूँ, तो फुल वॉच कीजिएगा। तो चलिए ये Bafle मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। देखिए अंदर तक किस तरह से इसमें घी भरा है, ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट Bafle हैं। तो चलिए बना लेते हैं दाल बाफला। नमस्कार, मैं रेखा, मेरी Super Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। तो आज मैं आपके लिए bafla bati की रेसिपी लेकर आई हूँ और ये इंदौर के फेमस Bafle हैं और इन्हें बनाना बहुत ही आसान होता है। लेकिन ये रेसिपी मैं पहले भी आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन मुझे काफ़ी कमेंट्स आए थे कि शायद उनसे बन नहीं रही थी या फिर काफ़ी लोगों ने कमेंट्स किया कि अच्छे से मैं समझा नहीं पाई। तो इस बार मैं आपके सारे डाउट क्लियर करने के लिए मैंने फिर से ये रेसिपी बनाई है। और तो चलिए बाफला बना लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर आटा लिया है और आटा नॉर्मल आटा लिया है जो रोज़ हम चपाती बनाते हैं। और मैंने तीन कप आटा लिया है और यहाँ पर मैंने सूजी ली है, तो मैंने आधा कप से थोड़ी ज़्यादा सूजी ली है। इससे हमारा जो आटा है ना मोटा हो जाएगा। और यहाँ पर एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, एक छोटा चम्मच अजवाइन, थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे। अजवाइन डालने से जो क्या है बाफले का स्वाद भी अच्छा आता है और हमारा खाना भी डाइजेस्ट हो जाता है। और यहाँ पर मैंने आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है। और यहाँ पर नमक लेंगे एक छोटा चम्मच, स्वाद अनुसार डालिएगा। और यहाँ मैंने बेकिंग सोडा लिया है, आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा। अगर आपके पास नहीं है तो आप बेकिंग पाउडर भी ले सकते हैं, तो एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर ले लीजिएगा। मैंने यहाँ खाने वाला मीठा सोडा कहते हैं वो लिया है। और इन सबको अच्छे से मिला लेते हैं। ये देखिए जिस तरह से मैं मिला रही हूँ, आप अच्छे से इसे मिला लीजिए। और अब इसमें हम मोन देंगे, यानी कि जिसमें घी डालेंगे इसको मोन बोलते हैं हमारे यहाँ। तो यहाँ तीन चम्मच डालूंगी, ये तीन टेबल स्पून है। अगर आपके पास ये टेबल स्पून नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, ये जो चम्मच ले रखी है ना मैंने नॉर्मल, उससे चार से पाँच चम्मच ले लीजिए। मेरे पास टेबल स्पून था तो मैंने उसी से ले लिया और हाथों को अच्छे से क्लीन कर लिया है। और अब इसे हाथों से मिलाएंगे, अच्छे से मोन लग जाना चाहिए हमारे आटे में। और इस तरह से रब करते हुए मिलाएंगे।
ये देखिए मैंने अच्छे से मिला लिया है और अच्छा मोन भी हो गया है इसमें। और यहाँ पर मैंने आधा कप दही लिया है। ये देखिए आधा कप से थोड़ा ज़्यादा दही है और दही हमारा खट्टा नहीं है, बिल्कुल भी खट्टा दही मत लीजिएगा। और काफ़ी लोगों ने ये भी पूछा था कि दही डालने से क्या होता है, तो दही डालने से ये होता है कि बहुत ही बढ़िया इसका टेस्ट आता है, एक अलग ही लेवल में चला जाता है बाफला। और इसमें डालना ज़रूरी होता है। अगर आप चाहें तो बिना इसके भी बना सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगी कि आप डालिए, इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो इसे अच्छे से मिला लेते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने हल्का गुनगुना पानी लिया है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, बस गुनगुना पानी लिया है। इससे आटा लगाएं क्योंकि हमने सूजी डाली है तो सूजी पानी को ऑब्जॉर्ब करती है, तो अगर गर्म पानी लेंगे ना तो उससे अच्छा आटा लगेगा हमारा। तो थोड़ा थोड़ा करते हुए डालिए और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी मत कीजिएगा आटे को और बहुत ज़्यादा हार्ड भी मत रखिएगा। नॉर्मल आटा रखना है, जैसे कि हम पूरियाँ बनाते हैं ना वैसा आटा रखें। ये देखिए मेरा आटा भी लग चुका है और इसे थोड़ा सा और चिकना करती हूँ मैं, और बहुत ज़्यादा चिकना नहीं करेंगे इसे क्योंकि हमें इस तरह से इसे छोड़ना है थोड़ी देर के लिए अभी। ये देखिए सॉफ्ट लगाया है, ज़्यादा हार्ड भी नहीं किया और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं किया है। ये देखिए तो मैं इस तरह से गूंद लेती हूँ इसे और थोड़ा सा। और ये देखिए बस इतना ही हमें गूंदना है। अब हमें क्या करना है, इसे रख देना है ढककर। हम इसे आप चाहे तो आधे घंटे के लिए रख सकते हैं, मैं यहाँ पंद्रह मिनट के लिए रख रही हूँ क्योंकि मुझे जल्दी है। तो इसे रख देते हैं, तब तक पानी गर्म कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने कढ़ाई ली है और कढ़ाई में मैंने चार से पाँच कप पानी डाला है और पानी को अच्छा उबलने देंगे। ऐसा नहीं कि गर्म होते ही डाल दिया, लेकिन इसमें अच्छा उबाल आना चाहिए। तो यहाँ देखिए आटा भी हमारा सेट कर चुका है और अच्छे से तैयार हो चुका है। अब इसे थोड़ा सा चिकना और करेंगे हम, क्योंकि इसे अच्छे से चिकना नहीं किया था ना पहले। अब अच्छे से मसलिए इसे। और देखिए मैं आटा दिखाती हूँ, दही और जो बेकिंग सोडा डाला था ना उसकी वजह से देखिए किस तरह से आटा हमारा हुआ है, कितनी बढ़िया इसकी लेयर्स दिख रही है, अंदर से किस तरह फूल रहा है ये। तो यही खासियत है दही डालने की। तो इसे थोड़ा सा चिकना कर लेती हूँ और फिर इसके बाफले बनाएंगे। तो चलिए बाफले बना लेते हैं। अब बाफले आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े रख सकते हैं, पर मैं ये कहूँगी कि थोड़े छोटे बनाइएगा क्योंकि ये पानी में जाकर फूल जाते हैं और थोड़े बड़े हो जाते हैं। देखिए मैं इस तरह के बनाऊंगी और फिर आपको दिखाऊंगी आगे कितने बड़े हो जाएंगे। तो इस तरह से गोल गोल करिए। ये देखिए एक बाफला बनकर तैयार हो चुका है हमारा। और इस तरह से थोड़ा सा इसमें छेद कर दीजिए, ये देखिए। तो चलिए दूसरा भी बना के दिखाती हूँ मैं आपको। और अगर आपको कोई और भी दिक्कत आ रही हो तो आप कमेंट्स करके मुझे पूछ सकते हैं। ये देखिए दूसरा बाफला भी बना देती हूँ।
ये देखिए, तो चलिए सारे Bafle इसी तरह से बना लेंगे। और यहाँ पर देखिए मैंने सारे Bafle तैयार कर लिए हैं और देखिए कितने छोटे बनाए हैं ना। अब पानी में जाकर ये किस तरह से फूल जाएंगे। तो यहाँ देखिए पानी कितना अच्छे से उबल रहा है, उबाल आ रहा है एक तरीके से। तो चलिए अब इसमें Bafle डालेंगे। और यहाँ देखिए Bafle मैं डाल रही हूँ और ये नीचे जाकर बैठ रहे हैं। मैं आपको बताती हूँ, काफ़ी लोगों को ये प्रॉब्लम थी कि पता कैसे चले कि बने या नहीं। वैसे तो इसकी टाइमिंग बता दूंगी, लेकिन वैसे भी आप देखिए ये कैसे नीचे जाकर बैठ रहे हैं ना। और जब ये पकेंगे तो अपने आप फूल कर ऊपर आ जाएंगे। तो सारे Bafle मैंने डाल दिए हैं। अब क्या करना है, हमें पाँच मिनट के लिए फुल फ्लेम पर पकाएंगे इसे और थोड़ा थोड़ा बीच बीच में हिलाते भी रहेंगे ताकि ये एक दूसरे से चिपके ना। ये देखिए किस तरह से इसमें पानी में उबाल आ रहा है। मैं इसे थोड़ा हिला देती हूँ। ये देखिए, तो इस तरह से आप किसी भी चम्मच से ऐसे हिला सकते हैं। स्पैचुला लिया है मैंने, उससे हिला रही हूँ पीछे से। और पाँच मिनट के लिए इसे उबलने देते हैं। अब यहाँ देखिए इसे पाँच मिनट हो चुके हैं उबलते हुए। अब हमें क्या करना है, इसे मीडियम गैस कर देना है और दस मिनट के लिए और पकाना है। पंद्रह से सोलह मिनट हो जाएगी इसे पकाते हुए। और बीच बीच में इस तरह से पलटते रहिए इसे थोड़ा थोड़ा। ये देखिए जिस तरह से मैं पलट रही हूँ और ये अपने आप तैर कर ऊपर आ जाएंगे। आपको पता चल जाएगा कि ये पक चुके हैं। बहुत ही हल्के हो जाते हैं पकने के बाद में। ये देखिए ये अच्छे से पक चुके हैं। देखिए कितने बड़े बड़े हो गए हैं। हमने बहुत ही छोटे छोटे से डाले थे बाफला और अब कितने बड़े बड़े बाफला हो गए हैं और अच्छे से ये पक भी चुके हैं। तो मुझे पंद्रह से सोलह मिनट लगी इसे पकाने में और मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए कितने बड़े बड़े हो गए, कितने अच्छे से फूल चुके हैं। तो बस ये तैयार हो चुके हैं। तो चलिए गैस को ऑफ कर देते हैं। ये देखिए गैस ऑफ करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए कितने बड़े लग रहे हैं और बहुत ही हल्के हो चुके हैं जब आप इन्हें निकालेंगे ना। ये देखिए मैंने बाहर भी निकाल लिया और इन्हें ठंडा करना है। और इनमें क्रैक्स देखिए किस तरह से आए हैं, तो समझ जाइए आपके Bafle पक चुके हैं। देखिए इनमें जो क्रैक्स आ रहे हैं ना, बस इसे अच्छे से ठंडा करना है, सारा पानी सुखा लेना है इसका। अलट पलट करके हुए सुखा लीजिए, या तो पंखे के नीचे सुखाइए या वैसे ही सुखा लीजिए। और यहाँ पर जो पानी बचा है ना, तो इसे फेंकने की जरूरत नहीं है। आप चाहे तो इससे पानी सब्जी की ग्रेवी बना सकते हैं या फिर आटा लगा सकते हैं। और यहाँ देखिए Bafle हमारे ठंडे हो चुके हैं अच्छे से। देखिए पानी नहीं है, ये देखिए मैं टच कर रही हूँ, पानी नहीं आ रहा है। और मैंने बाटी मेकर को पहले से प्री हीट होने के लिए रख दिया था, पाँच मिनट पहले प्री हीट होने के लिए रखा था। ये देखिए बाटी मेकर भी प्री हीट हो चुका है। अब चलिए इसमें Bafle हमारे रख देते हैं। तो यहाँ सारे Bafle रख दूंगी मैं।
तो देखिए मैंने सारे Bafle रख दिए हैं। अब हमें क्या करना है, पाँच से छः मिनट के लिए इसे अलट पलट करते हुए पकाना है। तो पहले एक साइड को पकने देती हूँ, देखते रहिएगा और गैस हमारा मीडियम रहेगा। तो चलिए चेक कर लेते हैं। ये देखिए थोड़ी थोड़ी एक साइड पकने लगी है। अब इसे पलट देते हैं, सभी को पलट देते हैं। ये देखिए, और ये देखिए किस तरह से ये चिकने चिकने हो गए। उबालने के बाद ये चिकने हो जाते हैं। मेरे काफ़ी व्यूवर्स ने पूछा था कि आपने इस पर घी कैसे लगाया <laughs> पर इस पर मैंने कोई घी नहीं लगाया है। ये उबालने के बाद चिकने हो जाते हैं। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए किस तरह से चमकने लग जाते हैं, इस तरह से देखिए शाइन आने लग जाती है इन पर। तो कोई घी नहीं लगाया है मैंने इसके पे। तो चलिए अब इसे क्या करते हैं, स्लो पर पकाएंगे। अब हम इसे स्लो पर दस से पंद्रह मिनट के लिए पका लेंगे। ये देखिए तो दोनों साइड पक चुकी है और इसे थोड़ा सा पकाएंगे अब इसे, तो ढककर पकाएंगे अब इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए। तो अब मैं इसे ढक देती हूँ और यहाँ देखिए दस से पंद्रह मिनट हो चुकी है और कितने बढ़िया से Bafle तैयार हो चुके हैं। इनका कलर बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, बस ऐसा ही रखना है हमें। ऐसे जैसे हम बाटी सेकते हैं ना, बहुत ज़्यादा सेकते हैं, वैसे नहीं सेकना है इसे, सिर्फ इस तरह का ही सेकना है हमें। थोड़ा थोड़ा सा गोल्डन सा कलर आ जाना चाहिए, यानी कि ब्राउन सा कलर आ जाना चाहिए। ये देखिए, तो चलिए निकाल लेते हैं इन्हें। और यहाँ पर मैंने बाफलों को निकाल लिया है और मैंने घी लिया है, मेल्टेड घी लिया है। ये देखिए कितने बढ़िया से पके हैं हमारे Bafle. अब एक कपड़ा लूँगी और इसमें तोड़ेंगे इसे, क्योंकि गर्म है ना हमारे Bafle अभी। इस तरह ये देखिए अंदर से कितने अच्छे से बने। देखिए आपको दिखाती हूँ तोड़ के। ये देखिए दाना दाना सा अलग हो रहा है, ये देखिए कितने बढ़िया से। तो चलिए डिप कर देते हैं घी में। अब आप चाहे थोड़ा घी लगाइए या डिप करके खाइए, ये तो आपके ऊपर है, पर मेरे यहाँ तो इसी तरह से पसंद किया जाता है बाफलों को, बाटी को। तो यहाँ देखिए कितनी बढ़िया लग रहे हैं हमारे Bafle और एकदम सॉफ्ट Bafle होते हैं। तो इस तरह से सारे बाफलों को मैं घी में डिप कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए लग रहे हैं ना कितने अच्छे। अब आप इसे दाल के साथ या चोखे के साथ या आलू की सब्जी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि जो आपके सारे जो डाउट थे मैंने अच्छे से क्लियर कर दिए हैं।